सेकेंड नंबर क्वेश्चन हमारे पास है और यहाँ पे कहता है x cube minus three x square minus nine x minus five, इसको factorise करना है और बड़े ही आसानी से इसको हम factorise कर सकते हैं। चलिए हम क्वेश्चन नोट कर लें। तो यहाँ पर हमारे पास जो फर्स्ट टर्म है ये एक्स क्यूब है, आप देख सकते हैं। अभी एक्स क्यूब को हम लोग एज इट इज़ रखेंगे, इसको अभी हम कोई चेंज नहीं करने वाले हैं। तो नेक्स्ट स्टेप में हमारा जो फर्स्ट टर्म होगा वो x cube as it is रहेगा, इसमें कोई चेंज नहीं हुआ। सेकेंड जो हमारा टर्म है ये हमारे पास है माइनस में थ्री एक्स स्क्वायर, इसको हम यहाँ पे टू पार्ट में स्प्लिट कर लेंगे। किस तरह से स्प्लिट करेंगे, तो इसको हम यहाँ पे लिख सकते हैं माइनस में फोर एक्स स्क्वायर और प्लस में एक्स। अगर इसका हम एक्स स्क्वायर इसका हम डिफरेंस लेंगे तो हमको यहाँ पे क्या मिल जाएगा ना, माइनस में थ्री एक्स स्क्वायर ही मिल जाएगा। तो इसको हम थोड़ा सा पलट के लिखेंगे, यानी कि फोर एक्स, ये जो हमारे पास है फोर एक्स स्क्वायर, इसको बाद में लिखेंगे। तो कुछ इस तरह से इसको हम नोट करने वाले हैं। यहाँ पे हमारा जो हो जाएगा पार्ट, इसमें हम लिख लेते हैं पहले प्लस में, यहाँ पर प्लस में लिख लेते हैं एक्स स्क्वायर, ओके, और यहाँ पे माइनस में नोट कर लेते हैं फोर एक्स स्क्वायर। तो अभी दोनों का डिफरेंस हमारा क्या आ जाएगा, देखिए माइनस में थ्री एक्स स्क्वायर मिल जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास जो यहाँ पे टर्म है वो हमारा है नाइन एक्स, ओके, तो ये माइनस में है। अभी इसको हम टू पार्ट में किस तरह से स्प्लिट करेंगे, तो नाइन एक्स को हम यहाँ पे नोट कर सकते हैं। आ, एक तो हम इसको लिखेंगे फोर एक्स और दूसरा लिखेंगे माइनस में फाइव एक्स, एक दोनों ही दोनों हमारे माइनस में होंगे, ठीक है। तब दोनों को ऐड करके हमारे पास क्या आ जाएगा ना, माइनस में नाइन एक्स आ जाएगा। तो ये देख लिया हम लोग किस किस तरह से इसको नोट करेंगे। यहाँ से हमको कॉमन मिल जाएगा। अब ऐसा हम क्यों नोट कर रहे हैं, ताकि हमको यहाँ पे कॉमन आउट हो जाए। तो चलिए हम यहाँ पे नोट कर लिए फोर एक्स और यहाँ पे हम नोट कर लिए फाइव एक्स, और लास्ट में हमारे पास जो टर्म है ये फाइव माइनस में, इसको हम एज इट इज़ रहने देंगे। अब इसको हम ग्रुपिंग कर लेते हैं। यहाँ से देखिए फर्स्ट टू टर्म्स और ये बीच वाले टू टर्म्स और ये लास्ट वाले टू टर्म्स, ये हमारे ग्रुप में आ चुके हैं। अभी हमको क्या करने पड़ेंगे, यहाँ पे कॉमन आउट करने पड़ेंगे। तो हम यहाँ पे ब्रैकेट ले लेते हैं। यहाँ से देखिए हमारा क्या कॉमन हो रहा है ना, एक्स स्क्वायर कॉमन हो रहा है, तो हम यहाँ पे एक्स स्क्वायर नोट कर लेते हैं। अब यहाँ पे एक्स स्क्वायर कॉमन हो चुका है तो यहाँ हमको एक्स मिल जाएगा और इधर हमारा प्लस में यहाँ पे वन रहेगा, क्योंकि एक्स स्क्वायर बाहर निकल चुका है तो वन ही रहेगा। नेक्स्ट हम यहाँ पे जो सेकेंड टर्म है, मिडिल टर्म हम लोग लिए हुए हैं ग्रुपिंग में, इसमें हमारा क्या मैच कर रहा है, तो ऑब्वियस है आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा फोर एक्स मैच किया हुआ है। तो ये माइनस में हमारा यहाँ पे क्या होगा ना, फोर एक्स कॉमन हो जाएगा।
और इधर हमारे पास बच जाता है x यहाँ पे, चूँकि माइनस हमारा कॉमन हो रहा है, ये देखिए माइनस हमारा कॉमन हो रहा है, तो हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा ना, प्लस आ जाएगा, ये हमारा वन बच जाएगा। लास्ट में हम देखें तो लास्ट में यहाँ पे फिर से हमारे पास क्या कॉमन आएगा, माइनस फाइव कॉमन आएगा। क्लियर। तो चलिए हम यहाँ पे लिखते हैं माइनस फाइव, ओके, और यहाँ फिर हमारा x जो कि माइनस हमारा कॉमन हुआ है इसलिए हम यहाँ पे प्लस ले लेंगे, यानी कि साइन हमारा चेंज हो जाएगा। अब देखिएगा यहाँ से हमको क्या फ़ायदा हो गया है, यहाँ से हमको x plus one, x plus one, x plus one हमको यहाँ पे मैच कर गया है तीनों ही टर्म में। तो हम क्या करते हैं ना, x प्लस वन को यहाँ पे कॉमन आउट कर लेते हैं फिर से। तो x प्लस वन अगर हम लोग यहाँ पे कॉमन आउट कर लेंगे तो हमारे पास क्या बच जाएगा, यहाँ पे हमारा जो बचेगा ये एक्स स्क्वायर यहाँ से, और बीच वाले से माइनस में फोर एक्स, और लास्ट वाले से हमारे पास माइनस में फाइव। इसको हम क्या करते हैं ना, फर्दर यहाँ पे आ, इसको स्प्लिट कर लेते हैं, नहीं factorise कर लेते हैं। ये हमारे पास जो आ रहा है इसको फिर से हम factorise करेंगे तभी हमारा आंसर यहाँ पे आएगा। अब इसको कैसे फर्दर factorise करना है ये तुम लोग जानते ही हैं, हम लोग पहले भी देख चुके हैं। तो अभी x प्लस वन को एज इट इज़ रहने दीजिए और यहाँ से एक्स स्क्वायर को एक्स स्क्वायर लिखिए, बीच वाले टर्म को आप स्प्लिट कर लीजिए। बीच वाले टर्म को हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं माइनस में फाइव एक्स प्लस में एक्स, कुछ इस तरह से नोट कर लेते हैं। क्लियर। तो हमको यहाँ पे माइनस में फोर एक्स मिल जाएगा। आप यहाँ चाहें तो इसको पलट के भी लिख सकते हैं, जैसे हम यहाँ पे पहले प्लस में एक्स लिख लें और बाद में माइनस लिख लें। जैसे ये हमने लिख लिया प्लस में एक्स और माइनस में फाइव एक्स बाद में नोट कर लेते हैं। तो चलिए अभी नोट कर लिए। अभी देखिए हमारा पास यहाँ पे क्या ना कॉमन आउट हो जाएगा। ये फर्स्ट टू टर्म्स लिए और ये लास्ट के टू टर्म्स लेते हैं तो हमको कॉमन आउट यहाँ से मिल जाएगा। अब क्या कॉमन हो रहा है नेक्स्ट स्टेप में देखते हैं। यहाँ तो x प्लस वन हमारा एज इट इज़ रहने वाला है और यहाँ हम ले लेते हैं बड़ा ब्रैकेट, ओके। यहाँ पे x हमारा कॉमन होगा तो यहाँ बच जाएगा हमारा x प्लस वन, ये ब्रैकेट के अंदर क्लोज ब्रैकेट, यहाँ पे फिर हमारा माइनस फाइव कॉमन हो जाएगा तो ये हमारा x प्लस वन फिर से यहाँ पे बच गया। हमने ब्रैकेट को क्लोज कर लिया। नेक्स्ट देखिएगा यहाँ से हम फिर से क्या करेंगे ना, ये x plus one x plus one को कॉमन कर लेंगे। तो नेक्स्ट स्टेप में x प्लस वन यहाँ पे नोट कर लिए और यहाँ से x प्लस वन हमारा कॉमन आउट हुआ, ठीक है। और ये हमारे पास बच गया क्या, x माइनस फाइव हमारा बच रहा है और साथ ही साथ ये ब्रैकेट हमारा लगा हुआ था, ठीक है। तो ये ब्रैकेट लगा हुआ था, इसका आप कोई काम नहीं, इसको हटा देते हैं। तो इस तरह से हमारा ये आंसर यहाँ पे हो जाता है।